हेलो फ्रेंड्स, कई टीनेजर्स की शिकायत होती है कि उनके पीरियड्स काफ़ी कम आ रहे हैं और बहुत लेट आते हैं, तो क्या ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? तो मैं dr sushila saini, gynecologist and obstetrician, आज आपको टीनेजर्स के पीरियड्स के बारे में ही डिस्क्राइब करने जा रही हूँ कि क्या कितने दिन तक पीरियड आना नॉर्मल है, कितना पीरियड आना नॉर्मल है और क्या एबनॉर्मल है। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि नॉर्मल क्या है। जब हम ये जान लेंगे कि नॉर्मल क्या है तो ऑटोमेटिकली हम समझ पाएंगे कि एबनॉर्मल क्या है। तो जो नॉर्मल की डेफिनेशन है नॉर्मल पीरियड्स की, एक दिन से लेकर सात दिन तक पीरियड आता है तो नॉर्मल में काउंट होता है। यानी कि अगर एक दिन भी ब्लीडिंग हो रही है तो वो भी नॉर्मल है और सात दिन तक लगातार ब्लीडिंग हो रही है वो भी नॉर्मल है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है कि यदि आपको एक पैड भी दिन में एक बार ख़राब हो रहा है तो वो भी नॉर्मल है और तीन चार पैड ख़राब हो रहे हैं तो वो भी नॉर्मल है। लेकिन यदि आपकी पीरियड्स काफ़ी ज़्यादा हैवी आ रहे हैं, बड़े-बड़े क्लॉट्स आ रहे हैं, तो वो हैवी ब्लीडिंग में काउंट होता है और दिन में पाँच छः बार आपको पैड चेंज करने पड़ रहे हैं, बड़े-बड़े हैवी पैड्स आपको यूज़ करने पड़ रहे हैं और लीकेज भी हो रहा है, तो डेफिनेटली ये ओवरफ्लो है और ब्लीडिंग की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी हो जाता है। लेकिन इस बात की आप चिंता ना करें कि पीरियड्स कम आ रहे हैं तो वो कोई ज़्यादा खतरे की बात है। लेकिन यदि पीरियड्स केवल स्पॉटिंग तक ही सीमित है, महीने में सिर्फ एक बार एक ही दिन के लिए कुछ देर के लिए स्पॉटिंग हो रही है, तो वो एबनॉर्मल हो सकती है। उसके लिए भी आप डॉक्टर से जांच करवाइए, अपनी सोनोग्राफी करवाइए, ताकि उसका ये पता चल पाए कि आखिर ऐसा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है। टीनेजर्स में जनरली बहुत स्कैंटी पीरियड्स नहीं आते हैं, बट यदि आ रहे हैं तो एक बार चेकअप ज़रूर करवाना चाहिए। स्कैंटी पीरियड्स का मतलब ये होता है कि आपको सिर्फ स्पॉटिंग हो रही है और बहुत ज़्यादा कुछ ब्लीडिंग नहीं हो रही है। लेकिन यदि एक दिन पूरी तरीके से अच्छे से फ्लो आ रहा है, यानी दो तीन पैड ख़राब हो रहे हैं, तो वो नॉर्मल होगा। एक पैड भी पूरा भर जाता है तो वो भी नॉर्मल ही काउंट होता है, तो उसको स्कैंटी पीरियड नहीं बोलते हैं, ओनली स्पॉटिंग को ही स्कैंटी पीरियड बोला जाता है। दूसरा, टीनेजर्स के अंदर पीसीओडी की समस्या भी काफ़ी हद तक कॉमन पाई जाती है। तो उनके पीरियड्स दो दो महीने तीन तीन महीने नहीं आते हैं और जब आते हैं तो कई बार एक आध धब्बा आके रह जाता है या फिर किसी किसी को हैवी ब्लीडिंग भी होती है। तो ये सारी चीज़ें आप इवैल्यूएशन के बाद ही क्लियर हो सकती हैं कि आपको पीसीओडी है या नहीं है, या आपको कोई हार्मोन की प्रॉब्लम है या आपको कोई इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है। तो ये सारी चीज़ें जब आप डॉक्टर के पास पहुंचती हैं तो जानकारी वो ही दे पाती है जांच करने के बाद कि आपको एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम है। जनरली जो, अ, टीनेजर्स का प्रॉब्लम होता है कि हार्मोनल प्रॉब्लम होता है, उनको पीरियड्स में पेन काफ़ी ज़्यादा होता है और पीरियड्स या तो बहुत कम आते हैं या काफ़ी हैवी आते हैं और दो दो तीन तीन महीने तक कई बार पीरियड्स नहीं आते हैं या फिर बहुत जल्दी जल्दी पीरियड्स आने लग जाते हैं कि पंद्रह पंद्रह दिन के अंदर भी पीरियड्स आ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में टीनेजर्स थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाती है, थोड़ा सा डाइसी सिचुएशन होती है क्योंकि उनको रेगुलरली स्कूल या कॉलेज जाना होता है और फिर पीरियड्स का डिस्टर्बेंस काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, पढ़ाई का स्ट्रेस भी बहुत होता है। तो ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना लेते हुए एक्सपर्ट ओपिनियन ले लीजिए ताकि आप ये निश्चिंत हो सकें कि एटलीस्ट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और जो प्रॉब्लम है, जो डिफ़िकल्टी हो रही है, जो परेशानी हो रही है, डॉक्टर उसका इलाज आपको ज़रूर सुझा देंगी, जिससे कि आप अपने पीरियड्स को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे और कंफर्टेबली उनको कैरी ऑन कर पाएंगी। तो जो सबसे कॉमन कारण है स्कैंटी पीरियड्स आने के, हार्मोनल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। इसके अलावा इन्फेक्शन होता है। इन्फेक्शन में ट्यूबरक्लोसिस का इन्फेक्शन इंडिया में काफ़ी कॉमन होता है। यदि आपको बचपन में ट्यूबरक्लोसिस हुआ है तो हो सकता है कि आपके अंदर की जो लेयर है, एंडोमेट्रियम है, वो डैमेज हो गई हो और जिसकी वजह से आपको पीरियड्स आना बंद हो गए हैं या कम हो गए हैं। इसके अलावा तीसरा कारण हो सकता है कि आपके बच्चेदानी का साइज़ काफ़ी छोटा हो, जिसकी वजह से उसमें से ब्लीडिंग नहीं हो रही हो, या किसी किसी को बहुत थोड़ी बहुत स्पॉटिंग ही हो रही है, तो हो सकता है कि उसका हार्मोनल सिस्टम सही तरीके से काम नहीं कर रहा हो, यानी कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन नहीं बन पा रहे हो, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही हो। लड़कियां काफ़ी ओबीज़ होती हैं, यानी उनका वज़न काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ऐसी स्थिति में भी पीरियड्स रुक जाते हैं या फिर कम आने लग जाते हैं, क्योंकि फ़ैट के अंदर जो एस्ट्रोजन है वो जाके टेस्टोस्टेरोन में चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से पीरियड्स नहीं आते हैं या काफ़ी कम आते हैं। तो ये दो चार मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो कि टीनेजर्स में देखी जाती हैं। तो इन सब चीज़ों का समस्या का समाधान है, ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका कि समाधान नहीं है। पीरियड्स के साथ एक मिथ टीनेजर्स में बहुत बड़ा जोड़ा जाता है कि यदि पीरियड्स नहीं आ रहे हैं तो उनसे उसका मोटापा बढ़ रहा है और गंदा खून अंदर इकट्ठा हो रहा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। जो मैंने अभी आपको बताया कि फैट में ईस्ट्रोजन टेस्टोस्टेरोन में चेंज होता है, जिसके कारण पीरियड्स कम आते हैं। तो यानी कि वज़न बढ़ने के कारण या ओबेसिटी के कारण पीरियड्स आना कम होते हैं, ना कि पीरियड्स कम आने के कारण ओबेसिटी होती है। हमारी सोसाइटी में ऐसे समझा जाता है कि पीरियड नहीं आने से मोटापा होता है, बट फैक्ट ये है कि मोटापा के कारण पीरियड कम आता है। तो इनको सही तरीके से समझिए और अपनी लाइफस्टाइल को ट्रैक पर रखिए। जंक फूड बिल्कुल या बहुत कम मात्रा में खाइए और हेल्दी फूड जो अभी हमने आपको बताया कि डाइट पीरियड्स के दौरान डाइट में क्या लेना होता है, हमारा एक वीडियो हमने भी पूरा शूट किया है, वो आप सुन सकती हैं, देख सकती हैं, इससे आपको डाइट के बारे में पूरी चीज़ समझ में आ जाएगी। रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए, धूप में रहिए और मॉर्निंग वॉक तो ज़रूर कीजिए, और मॉर्निंग वॉक नहीं हो पाती तो इवनिंग वॉक ज़रूर कीजिए ताकि आपकी आपकी हेल्थ अच्छी बनी रहे, आपकी लाइफस्टाइल अच्छी रहे, डाइजेशन अच्छा रहे और आपके सर्केडियन रिदम यानी कि आपके जो हार्मोन्स का रिदम है वो प्रॉपर बना रहे, जिससे कि आपके साइकिल्स नॉर्मल चलते रहें। ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होना कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि बहुत सा ये मिथ भी है कि हैवी ब्लीडिंग हो रही है तो यानी पूरा गंदा खून निकल रहा है, कचरा साफ़ हो रहा है, तो ऐसा कुछ नहीं है। हमारे शरीर में कोई गंदा खून नहीं होता है। जो भी ब्लड मेंसेस के टाइम पे हम लूज़ कर रहे होते हैं वो हमारा अपना खून होता है, जिसको कि हमें बिल्कुल लूज़ नहीं करना होता है। बट नेचर का एक प्रोसेस बना दिया गया है कि ब्लीडिंग होती है महीने की महीने, जिसकी वजह से महिलाएं बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस कर चुकी होती है और इसी कारण इंडिया के अंदर eighty to 90 परसेंट तक लेडीज़ एनीमिक हैं। तो एनीमिया एक बहुत बड़ा अभिशाप है इंडिया के लिए, वो हमें कम करना है। तो पीरियड्स यदि कम आएंगे तो डेफिनेटली एनीमिया भी कम हो पाएगा। इसलिए बहुत हैवी पीरियड्स का एक्सपेक्टेशन ना रखिए। स्कैंटी पीरियड आई थिंक कि हैवी पीरियड्स है तो अच्छे हैं, तो इसलिए खुश रहिए कि आपको स्कैंटी पीरियड्स हैं। बट डेफिनेटली gynecologist से एक चेकअप ज़रूर करवा लीजिए कि आपको कोई बीमारी तो नहीं है जिसकी वजह से स्कैंटी पीरियड्स आ रहे हैं। और यदि कोई बीमारी नहीं निकलती है और एक दिन ब्लीडिंग हो रही है तो दैट इज़ सफिशेंट. खुश रहिए और इस चीज़ की बिल्कुल चिंता मत कीजिए कि पीरियड्स कम आ रहे हैं तो कोई बीमारी हो जाएगी, कुछ नहीं होगा, एटलीस्ट एनीमिया नहीं होगा और आपकी खून की कमी नहीं होगी और आपके शरीर में किसी प्रकार की कमज़ोरी नहीं रहेगी। तो think positive and stay positive. आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।